Hey guys, welcome back to my channel Outright Man. Video शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और साथ ही साथ उस बेल आइकन को प्रेस कर देना आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सुबह उठकर khali Pet Garam Paani Peene K Fayde. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले जानते हैं। अगर आप गौर करें तो काफ़ी हेल्थ प्रॉब्लम सिर्फ गर्म पानी पीने से सॉल्व की जा सकती हैं। आपने काफ़ी लोगों को ये बोलते सुना है कि सुबह उठकर एक या दो ग्लास पानी पीना चाहिए, मगर वो गर्म पानी हो या ल्यूक वार्म वाटर हो यानी गुनगुना पानी हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपकी बॉडी के लिए। उसका मेन रीज़न है कि आप पिछले सात आठ घंटों से सो रहे होते हो और आपकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, तो आपको सुबह उठकर गर्म पानी पीना या पानी पीना बहुत ज़रूरी है। आपकी बॉडी हाइड्रेट हो जाएगी, आपके सारे ऑर्गन्स अच्छे से काम करेंगे, आप हेल्दी फील करोगे और आपको उसका बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। जैसे कि गर्म पानी पीने से आप अपने इम्यून सिस्टम को अच्छा कर सकते हो। जैसे जैसे मौसम चेंज होता है, हम में से बहुत सारे लोग जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, जैसे कभी गला ख़राब, कभी सर्दी, कभी ज़ुकाम आम बात हो जाती है। मगर रोज़ सुबह एक गिलास गर्म पानी पीने से आप अपने इम्यून सिस्टम को हेल्दी रख सकते हो। आप अपनी बॉडी को प्रिपेयर कर सकते हो इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। जिन लोगों को वेट कम करना है, गर्म पानी आपको वेट लॉस में भी हेल्प कर सकता है। सुबह उठकर अगर आप एक या दो ग्लास गर्म पानी पीते हो तो आप बहुत जल्दी फुल महसूस करोगे बहुत देर तक, तो धीरे-धीरे आपका वेट रिड्यूस होना शुरू हो जाएगा। आपकी वो जो छोटी-छोटी भूख है वो आपको लगेगी नहीं, तो धीरे-धीरे धीरे-धीरे करके आपका वेट खुद ब खुद रिड्यूस होने लगेगा। दूसरे फ़ायदे के बाद अगर हम अब बात करें तो तीसरा फ़ायदा है साइनस। अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, आपका नाक बंद रहता है या आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आपका सर दर्द करता है, तो सुबह उठकर गर्म पानी पीना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो गर्म पानी होता है वो आपके नाक में बनने वाले म्यूकस को ख़त्म करता है और आपको धीरे-धीरे जो आपकी साइनस की प्रॉब्लम है उससे आपको काफ़ी रिलीफ मिलती है। सुबह उठकर गर्म पानी पीने का चौथा फ़ायदा है कि गर्म पानी आपको कॉन्स्टिपेशन में भी हेल्प करता है। सबसे पहली चीज़, गर्म पानी पीने से आपकी आर्टरीज़ में कोलेस्ट्रॉल नहीं जमता। दूसरी चीज़, गर्म पानी पीने से आपकी इंटेस्टाइन्स एक्सपैंड हो जाती हैं। अगर जब आपकी इंटेस्टाइन्स एक्सपैंड हो जाती हैं तो आप अपनी गट को बहुत ईजीली क्लियर कर सकते हो। गर्म पानी पीने का पांचवा फ़ायदा है कि ये आपको डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। क्या आपको पता था कि गर्म पानी आपको डिटॉक्स करने में हेल्प करता है? नहीं ना, ये सही बात है। अगर आप गर्म पानी पीते हो या कोई भी गर्म चीज़ पीते हो तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है और आपकी बॉडी से पसीना निकलना शुरू हो जाता है और आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं आपके पसीने के थ्रू। अगर आप इस गर्म पानी में ग्रीन टी डाल देते हो तो आपकी बॉडी के अंदर से भी क्लीनिंग हो जाती है। गर्म पानी पीने का सिक्स्थ और लास्ट फ़ायदा है कि गर्म पानी आपको स्वेलिंग, पेन में भी रिलीफ देता है और आपके मसल्स को रिलैक्स करता है। मगर इन सब के साथ साथ आपको वर्कआउट करना भी ज़रूरी है। As I always say, stay healthy, stay fit.